हुआ है विल्कम बैक तो माई चानल हुज ग्राम गवर्ल तो आज मैं आप लोग के साथ यह वाला मेकप लुक शेयर कर रही हूं यह मैंने क्रेट किया है लोरी के लिए आज लोरी है तो सबसे पहले हैपी लोरी टू आल अफ यू यह लोरी आपकी लाइफ में खुश्या ले अपने फैमिली के साथ दोस्तों के साथ लव वंक के साथ तो चलिए मेकप को स्टार्ट करते हैं एन राइट नाव आम वियर फेस, सो मेकप को स्टार्ट करने से पहले अपने हैर को टाइ कर रहे हूँ एक क्लिप की मदद से देन बारी आती है टोनर की, यहाँ पे मैंने गुट वाइब्स का रोज जिव वाला टोनर यूज किया है, टोनर जरूर यूज किया करो गाइस, यहाँ पे मैं स्पॉन का लाइट मौश राजर यूज कर रही हूँ, मैं फर्स्टाम इसे यूज किया है और आम सो इंप्रेज इसकी वीडियो आने वाली है, बहुत जल तो यहाँ पे मैं लिप बाम एपलाइ कर रहे हूँ, यह ब्लू हेविन का लिप बाम, तो अभी बार आती है, प्राइमर की, प्राइमर आप जरूर यूज किया करो, इससे आपका जितने भी प्रोज वो मीनिमाइज हो जाता है, आपका मेक अप लॉंग लास रहता है, यहाँ पे में स्वीज ब्यूटी का प्राइमर यूज किया है, तो अभी मैं ब्राउस को फिल इन कर लेती और कैमरा में देखते देखते, कंसीलर जो है, वो आई ब्रो को ओवर दे टॉप कर दिया, तो ठीके बाद में हम लोग ब्लेंड करके ठीक कर देंगे, अभी पाउडर सेट कर लिया है, आई बेस रेडी हो गया है, तो यहाँ पे यह यलो कलर लेके मैं बस क्रीस को बिल कर र ब्राउन कलर लेके उसकी एज़ेस को ब्लेंड कर रही हूँ, ताकि कोई भी हार्ष लाइन ना रहे, क्रीज में थोरा सा डेप देपाऊ, इसलिए मैं एक ब्राउनी सा कलर बस थोरा बहुत ही लिटल अमांट में क्रीज में दे रही हूँ, उसके बाद वही येलो शैडो ल जब भी आप करोगे, अगर कट क्रीज इधर उधर हुआ तो आपका आई मेकप पूरा खराब हो सकता है, तो एक फ्लैट ब्रश की मदद से मैं कंसिलर जो है उसे ब्रेंड आउट कर रहे हूँ, ये एक शिमरी पेस्ता ग्रीन कलर लेके मैं इनर कॉर्णर में वन थर्ड में इसे प्लेस कर दूँगी, ये ग्रीन कलर लेगे, मिडल अफ दा आई लिड प्लेस कर दूँगी, ताकि एक ग्रीन का शिडर रहे, ये ओलिफ सा ग्रीन कलर आउटर वी पे प्लेस कर रहे हूँ, ठीक है, तो इतने से ही आई मेकप को यहां तक के लिए छोड देते हैं, बार भी भी स्रोप कीम यूज कर सकते हो, आपके बजट के एकॉर्ड ये थोड़ा हाइँ प्राइज में है, तो ये आज लुक करते करते मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि जो लोग पंजाबी होते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, उन लोगों का बात करने का स्ट प्राइल, उन लोगों का तरीका, उन लोगों का खाने की जो फ्लेवर है, उन लोग जो भी करते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, उन लोगों का त्वहार भी मुझे बहुत अच्छा लगा, and I don't know, मुझे उतना जादा इस लोरी ये फंक्शन के बारे में उतना कु स्वेस ब्यूटी की फाउंडिशन यूज कर रही हूँ, ये फाउंडिशन मुझे पहले एक दो दिन ठीक ठाक लगा, राइट नौ मुझे अभी बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है, बेस बहुत केकी केकी सा लग रहा है, I don't like it, पता नहीं क्यों स्वेस ब्यूटी बट ये उतना खास नहीं लगा, ठीके तो कंसीलर के लिए यहां पर मैं यूज किया मेबलीन का फिट मी कंसीलर इंदी शेटेन लाइट, तो ग्लाम 21 के पाउडर, कॉम्पैक पाउडर से मैं पूरी बेस को सेट कर रही हूँ, ताकि कोई भी क्रीज ना हो, या केकी केकी ना हो, पूरा बेस सेट हो जाए, तो यहां पर मैं NYB की स्टिक कॉंटूर से कॉंटूर कर रही हूँ, अपने नोज को, इसका शेड है, I guess, 7 टॉफी, या आप लोग एक बार डिस्क्रिशन बॉक्स शेक कर लेना, जो भी है, मैं लिंक दे दूँगी, उसके बाद आप आरी आत तो क्रीम ब्लश, क्रीम हाइलाइटर कुछ भी अपलाई क्यों न करो, आपको लास्ट में पाउडर से सेट करना है, अब बार आती है लोग लाइन की, लोग लाइन में मैं वो येलो कलर से समच किया, और आउटर कॉर्णर में थोरा-थोरा वो ग्रीन कलर एट कर दिया, तो ब्लश के लिए यहाँ पे में एक मॉवी सा कलर यूज करूँ हो, जब भी आप ब्लश एपलाई करो तो आप उपर की तरफ थोरा-थोरा दीते जाना जैसे मैंने दिया, थाकि आपका फेस थोरा बहुत लिफ्टेट सा लगे, इसलिए, तो यहाँ पे मैं सोईस ब्यूटी क यह ब्लेक बैषयर पैलेट से मैं उफ आपके लिफु आपको अशएल्य उस प्रफोप पैलेट से में एल एक अच्छा वाला पैलेट है, मुझे बमजे ज्चा लगता है वर्साटल पैलेट है, इसके मदद से आप आईशाडो यूज कर सकते हो, बलश यूज कर सकते हो, र आप हाइलाइटर यूज़ करोगे तब लास्ट में ब्यूटी बेंडर के मदद से सभी को ब्रेंड आउट कर देना ताकि कोई हाइलाइटर का कोई हाश चीज ना रहे ठीक है पूरा लुक एक दम ब्रेंडबल लगी इसलिए तो लिप्स्टिक के लिए यहां पर मैंने दोनो लिप्स्टिक का लिए तो इसलिए मैं यह चॉक्लेट कलर अप्लाइग कर रहे हैं तो यू कन सी इस कितना अच्छा लिप्स्टिक का कलर आया तो यह हैर इस मैं एप्सुर्ट पाइन फिनिश लोग होप आप लोग को अच्छा लगा तो प्लीज लाइक श्यर अप्टकिले स्थे टून से ब्स्टेक कर अप्य लोडी तो अल अव यू